Australia का बैलेट जो है वो ओपन हो चुका है, एक अक्टूबर से स्टार्ट हो चुका है, इकतीस अक्टूबर तक बैलेट रहेगा। बट दिक्कत आ रही थी कि जो बैलेट है वो फिल कैसे करना है, उसमें अप्लाई कैसे करना है, या आप कह सकते हो उसमें अपना नाम कैसे डालना है। ये कुछ प्रॉब्लम्स आ रही थी हॉलीडे वर्क वीज़ा के रिगार्डिंग, कुछ क्वेश्चंस आ रहे थे। तो आज हम बात करेंगे कि जो आपका ड्रॉ में नाम डालना है, जैसे कि हम कह सकते हैं कि बैलेट में नाम डालना है, वो किस तरीके से डालना है। स्टेप बाय स्टेप हम बात करेंगे। आपके, आपकी स्क्रीन के सामने सारे स्क्रीनशॉट्स आ जाएंगे। जो जो भी स्टेप्स हैं स्टेप बाय स्टेप आपको सारी इन्फॉर्मेशन वहाँ पे मिलती रहेगी और साथ में आपको बताता रहूँगा। सबसे पहले आपको इमी अकाउंट बना लेना है। इमी अकाउंट बनाने के लिए आपको मैं लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। डायरेक्टली आप ऑस्ट्रेलिया की इमिग्रेशन की वेबसाइट पे चले जाओगे। इमी अकाउंट बनाने के बाद जैसे ही आप लॉगिन करते हो, देन आपका जो फर्दर स्टेप है वो सारी चीज़ें आपको स्क्रीनशॉट मिल जाएंगे। सबसे पहला स्टेप है आपको ये आपकी स्क्रीन पे शो हो जाएगा। सबसे पहले आपको न्यू एप्लीकेशन पे क्लिक करना है। यहाँ पे लिखा होगा न्यू एप्लीकेशन, इंपोर्ट एप्लीकेशन या सबमिट एप्लीकेशन। हमारी न्यू एप्लीकेशन है, सबसे पहले हमने न्यू एप्लीकेशन के ऊपर सबमिट कर देना है। न्यू एप्लीकेशन ओपन करने के बाद जब जैसे हम क्लिक करेंगे ये अगली, अगला पेज आ जाएगा जिसमें लिखा होगा 482 टेम्परेरी स्किल शॉर्टेज। या ये, ये सारी वीज़ा कैटेगरीज लिखी हुई हैं, कौन कौन से वीज़ा में आपने अप्लाई करना है। लाइक हेल्थ हो गया, फैमिली हो गया, सिटीजनशिप हो गया, स्टूडेंट वीज़ा हो गया, विजिटर वीज़ा हो गया। लास्ट में आप सबसे लास्ट में देखेंगे working holiday maker. बट कुछ लोग क्या कर रहे हैं कि वो working holiday maker में क्लिक करके आगे प्रोसेस करने की ट्राई कर रहे हैं, बट ऐसा नहीं है। हमने अभी वीज़ा अप्लाई नहीं करना, हमने अभी वीज़ा की प्री एप्लीकेशन रजिस्ट्रेशन करनी है। तो आप नीचे चेक करोगे, आप बिल्कुल नीचे से चेक करोगे, लास्ट में है working holiday maker, उसके ऊपर है विजिटर, देन है visa प्री एप्लीकेशन रजिस्ट्रेशन। आपने visa प्री एप्लीकेशन रजिस्ट्रेशन के ऊपर क्लिक कर देना है। देन आप चेक करोगे कि ये काफ़ी और भी सब कैटेगरीज आ गई हैं, दो चीज़ें और ओपन हो गई हैं। रजिस्ट्रेशन देखो, एक तो जो प्री एप्लीकेशन रजिस्ट्रेशन है, दो तरीके के रजिस्ट्रेशन ओपन हो गए हैं, Pacific engagement and work work and holiday visa. हमारा जो इंडियंस के लिए है वर्क एंड हॉलीडे वीज़ा है, Subclass 462, ब्रैकेट में 462 लिखा हुआ है। आपने Subclass 462 वाले पे क्लिक कर देना है, जो नीचे वाला है registration work and holiday visa पे क्लिक करोगे, देन एक फॉर्म ओपन हो जाएगा। इस फॉर्म को आपने फिल करना है, ध्यान से पहले रीड करना है।
उसमें जो फर्स्ट कॉलम है I acknowledge that में कि I have read the and understood the department's privacy policy and understand that I may be contacted in future for the purpose of research policy and program evaluation. इस पे हमने क्लिक कर देना है। I have read the I have read and understood the department security statement. तो ये जो एक्नॉलेजमेंट हमने देनी है कि हमारी जो प्राइवेसी है वो आपके पास जा रही है, हमारी डिटेल्स आपके पास जा रही है और फर्दर ये कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं जो इमिग्रेशन डिपार्टमेंट है। तो इस पे एक्नॉलेजमेंट पे हमने दोनों पे टिक कर देना है। उसके नीचे स्क्रॉल करोगे your details आ जाएंगी। डिटेल्स में आपका फैमिली नेम आ जाएगा और गिवन नेम आ जाएगा। जो फैमिली नेम और गिवन नेम है वो आपने एज पर अपने पासपोर्ट फिल करना है। गिवन नेम में आपका जो गिवन नेम है पासपोर्ट पे लिखा होता है, फैमिली नेम में सर नेम या लास्ट नेम भी कह सकते हैं, वहाँ पे लिखना है। Then आपका जेंडर क्या है, फीमेल, मेल, अदर्स, तो आप अकॉर्डिंगली अपने जेंडर के अकॉर्डिंगली वो ये सारी डिटेल्स फिल कर सकते हो। उसके बाद आपकी डेट ऑफ बर्थ आ जाएगी। डेट ऑफ बर्थ में आपकी जो भी डेट ऑफ बर्थ है आप सेलेक्ट कर लोगे। Then अगला स्टेप है पासपोर्ट नंबर। उसके बाद आपने पासपोर्ट नंबर फिल कर देना है। इस स्क्रीनशॉट में देखोगे कि आपका कंट्री ऑफ पासपोर्ट आ रहा है, पासपोर्ट डेट ऑफ इशू आ रहा है, पासपोर्ट डेट ऑफ एक्सपायरी आ रहा है। जैसे ही आप कंट्री ऑफ पासपोर्ट क्लिक करोगे, इंडिया क्लिक करोगे, कंट्री ऑफ पासपोर्ट पे इंडिया आ जाएगा। इंडिया क्लिक करोगे एक और कॉलम हो जा, आ जाएगा साथ में नेशनल आईडी नंबर। तो आपने पहले तो अपना passport, country of passport fill करना है, then passport date of issue लिखना है, then passport date of expiry आपने यहाँ पे मेंशन करना है। अब नेशनल आईडी नंबर में क्या डालना है, कुछ लोग अपना नेशनल आईडी नंबर में आधार कार्ड भी डाल रहे हैं, but as per website, as per immigration website उसमें लिखा है कि आपने अपना पैन कार्ड नंबर डालना है। आपने नेशनल आईडी नंबर में अपना पैन कार्ड फिल कर देना है। Then आगे एक और एक्नॉलेजमेंट्स होंगी, डिक्लेरेशन होंगी, आपने सभी पे टिक कर देना है। आप फिर भी आप रीड कर लेना अकॉर्डिंगली, आपने सबको मार्क करके अब सेव कर सकते हो। सेव करने से पहले आप रिव्यू भी कर सकते हो अपनी प्रोफाइल। आप रिव्यू पे क्लिक करोगे तो ऐसा कुछ आ जाएगा जो जिसको आप चेंजेस भी कर सकते हो। यहाँ पे आ जाएगा ऑप्शन, नीचे देखोगे एडिट डिटेल्स, आप अपनी डिटेल्स एडिट भी कर सकते हो। अगर आपको लगता है कि सारा कुछ सही है तो आप पे एंड सबमिट पे क्लिक कर सकते हो। पे एंड सबमिट के बाद आपको पेमेंट ऑप्शंस आ जाएंगी। आप सबसे ऊपर चेक करोगे डेबिट कार्ड और डेबिट और क्रेडिट कार्ड के ऑप्शंस आ रही है, PayPal, Union Pay, B Pay, Australian bank accounts only. तो मेरे ख्याल में इंडिया से डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड लोग ज़्यादा यूज़ करते हैं, आपने उनमें से पेमेंट करनी है। Then आप जो भी सिलेक्ट करोगे, कंट्री, कंट्री जो सिलेक्ट करनी है, एड्रेस सेलेक्ट करना है, सिटी लिखोगे, प्रोविंस लिखोगे, पिन कोड लिखोगे, then अपने कार्ड के डिटेल्स डालोगे।
यहाँ पे 25 डॉलर्स ऑस्ट्रेलियन डॉलर्स आपकी फ़ीस होगी जो डिडक्ट होगी। बट एक चीज़ और है इसमें 25 डॉलर से भी ऊपर पेमेंट हो जाती है अगर आप डेबिट कार्ड से पेमेंट करते हो। ऐसे ही आप डेबिट कार्ड्स की डिटेल्स डालोगे, जो आपकी अमाउंट है वो 25.35 ऑस्ट्रेलियन डॉलर्स आ जाएगी। वैसे कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं है, पॉइंट थर्टी फाइव डॉलर्स का कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं है। आप पेमेंट करने के बाद आपके पास एक ये कंफर्मेशन मेल आ जाएगी, कंफर्मेशन का पेज आ जाएगा कि आपकी जो पेमेंट कंफर्मेशन हो चुकी है और रिसिप्ट नंबर वगैरह आ जाएगा। देन आप view and print email receipt भी कर सकते हो, आपकी जो रिसिप्ट है वो आप अपने पास प्रिंट ले सकते हो। देन नेक्स्ट, उसके बाद आप नेक्स्ट कर सकते हो। नेक्स्ट करने के बाद आपका ऑप्शन आ जाएगा, यहाँ पे आपको दिख जाएगा रजिस्ट्रेशन सबमिटेड का, आपकी जो रजिस्ट्रेशन है वो सबमिट हो चुकी है। उसके बाद आप गो टू अकाउंट पे जा सकते हो। आप गो टू अकाउंट पे जाके अपनी आपकी सारी डिटेल्स आ जाएंगी, आपका अकाउंट ओपन हो जाएगा। उसके अलावा आप दोबारा से अपनी फर्दर सारी जो आपकी डिटेल्स हैं उसको भी एडिट कर सकते हो, पासपोर्ट नंबर वगैरह। तो ये था सारा step by step process ballot में अप्लाई करने के लिए। उम्मीद है आप सब लोगों को अच्छे से क्लियर हो गया होगा। बहुत ही इजी प्रोसेस है। वैसे तो ये रीड करने से ही समझ आ जाता सारा कि किस तरीके से आपने अपना बैलेट में नाम डालना है, बट फिर भी कुछ कंफ्यूजन हो जाती हैं, तो कंफ्यूजन को दूर करने के लिए मैंने ये वीडियो बनाई है। उम्मीद है आपको लोगों को हेल्प मिली होगी मेरी वीडियो से और अदर वीडियो से भी आपको हेल्प मिल रही होगी। तो जुड़े रहिए चैनल के साथ और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।